ये देखो, मैंने बनाई है सीताफल की ऐसी लजीज रेसिपी जिसको ना तो आपने पहले कभी खाया होगा और ना ही कभी बनाया होगा। इसीलिए जल्दी से आप इसको बनाकर खा लीजिए, नहीं तो फिर पूरे साल भर पछताएंगे, क्योंकि बार-बार सीताफल मिलते नहीं हैं मार्केट में। इसका स्वाद जितना बेस्ट है, Banane mein ये उतनी ही इजी पीजी सी रेसिपी है, क्योंकि ना तो हमें चाशनी बनाने की कोई झंझट है, ना ही मावा चाहिए, ना ही काजू बादाम डालने की ज़रूरत है। बस 2 कप दूध चाहिए और सीताफल की ये बहुत ही शानदार सी रेसिपी हमारी बनकर के तैयार हो जाएगी, जिसको कि एक बार खाएगा वो कटोरिया चाट चाट कर साफ कर देगा। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए आप देखो, सबसे पहले हमें 2 कप दूध को पतीले में डाल करके गर्म करना है। 2 कप दूध यानी कि 500 एम एल दूध मैंने लिया है। मैंने डायरेक्ट थैली से ही ये दूध लिया है, तो कच्चा दूध है, इसलिए हम क्या करेंगे कि इसको गैस ऑन करके हल्का सा गर्म होने देंगे। अब यहाँ पर हमें इस दूध को ज़्यादा देर पकाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम क्या करने वाले हैं, इसी टाइम इसमें ये 2 से 3 चम्मच मिल्क पाउडर डाल देंगे। मिल्क पाउडर डालने से इसमें एक बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा, इसमें थिकनेस आ जाएगी और इसी के साथ साथ हमें इसको ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जब आपका दूध ठंडा हो उसी टाइम इसमें मिल्क पाउडर डाल देना है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। कोई इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। तो आप देखो, ये मैंने अच्छे से इसको मिला लिया है। अभी बस इसको हम गर्म होने देते हैं। अगर आप इसमें मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहें तो फिर आप जो दूध लेते हैं उसको आपको बस थोड़ी देर तक बॉईल करना होगा। यहाँ पर मैंने बस इसको एक उबाल ले लिया है और अभी मैं इसमें चीनी डालने वाली हूँ। तो क्योंकि ये Sitafal ki recipe बनने वाली है, तो सीताफल एक ऐसा फल होता है जो कि अपने आप में ही काफ़ी मीठा होता है, खट्टा बिल्कुल नहीं होता है, तो इसमें चीनी हमें कम ही डालनी है। तो आप देखो, बस ये 3 से 4 टेबल स्पून इसमें हम चीनी डाल देंगे। बाद में आप चाहें तो अपने स्वाद के अनुसार इसमें चीनी कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। बस इसको अच्छे से मिला देंगे और चीनी जैसे ही इसमें घुल जाएगी, एक बार और इसमें अच्छा सा बॉईल आ जाएगा, फिर बस हमें यहाँ पर गैस के आंच को बंद कर देना है। आज आप देखेंगे कि मैं इसमें बिल्कुल भी कोई काजू बादाम नहीं डालूंगी, ना ही कोई और ज़्यादा झंझट वाली चीज़ें मैंने रखी है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, लेकिन सच मानिए एक बार अगर आपने इसको नहीं बनाकर खाया तो फिर बहुत ज़्यादा पछताएंगे। अभी क्या करना है, इसको हमें अच्छे से ठंडा करके फ्रिज में रख देना है, एकदम चिल्ड करना है। अब आप देखो, ये मैंने सीताफल लिए हैं, इनको शरीफा भी कहा जाता है और इंग्लिश में Custard Apple भी कहा जाता है। बहुत अलग-अलग तरह के ये वैरायटी में होते हैं, बहुत ही पल्प वाला फ्रूट होता है, बहुत ही अच्छे से इसमें आप देखो फ्रेश होता है, ये सीजनल फ्रूट होता है ये, तो ये सिर्फ आपको सर्दी के शुरुआती दिनों में ही मिलता है और इसमें ढेर सारे बीज भी पाए जाते हैं, जिसको कि हटाने का, पल्प को निकालने का मैं आपको एकदम जुगाड़ू तरीका बताऊंगी, जिससे कि एक मिनट में ही आप ढेर सारे सीताफल के बीज निकाल कर हटा देंगे। तो आप देखो, 2 से 3 हमें सीताफल लेना है और एक स्पून से इसके ये जो पल्प है इसको हमें निकाल करके इस तरह की एक छलनी पर डाल देना है।
अगर आपके पास इस तरह का स्ट्रेनर छलनी ना हो तो फिर आप यहाँ पर जो आटा छानने की छलनी होती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं और या फिर आप चॉपर में डालकर भी इसका पल्प अलग कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको वो तरीका बता रही हूँ जो कि मैं आजमाती हूँ। तो यहाँ पर आप देखो दो से तीन सीताफल जितने आपको सही लगे उतने आप इसमें डाल सकते हैं और सारे जो है इसको हमें निकाल देना है, स्क्रैप कर लेना है अच्छे से और बाकी का ये जो पूरा छिलका आप देखो इसमें अब कुछ भी नहीं बचा है, इसको हमें हटा देना है। अभी बस हमें इस तरह से एक बीटर को लेना है और इसको अच्छे से हमें मैश करते हुए इसमें छान लेना है। सारे बीज अपने आप ही इसमें से निकल जाएंगे। फिर जितना भी जो इसमें प्योरी होगी वो छलनी में से निकल जाएगी और बाकी का इसका जो फ्लश बचेगा वो ऊपर रह जाएगा। अभी एक स्पून की मदद से हम ये सारे इसके जो बीज है उनको निकाल देंगे जो कि अब आसानी से निकल जाएंगे। और मैं यहाँ पर इसका ये जो फ्लश है इसको रखने वाली हूँ इस तरह से, क्योंकि ये भी खाते टाइम जब मुँह में आएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। आप चाहें तो इसको भी अच्छे से छन्नी से छान कर ही इसमें ले सकते हैं, जिससे कि ये एकदम फाइन प्यूरी का जैसा हो जाएगा। तो बस यहाँ पर इसको मिला देंगे। ये लगभग एक कप जितना मैंने फ्रेश सीताफल का पल्प लिया है। बहुत अच्छे मीठे वाले सीताफल है ये। तो बस इस तरह से हमें इसका बीज और पल्प को अलग करके ले लेना है। अब ये आप देखो जो दूध मैंने पकाया है इसको मैंने फ्रीज़र में रख दिया था अच्छे से ठंडा होने के लिए, जिससे कि इसमें आप देखो क्रिस्टल जो होते हैं आइस के वो भी जम गए हैं। तो बस यहाँ पर इस तरह का ठंडा दूध होना चाहिए और इसको हम सारे ये सीताफल के पल्प में डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब इस स्टेज पर आप इसको एक बार टेस्ट कर लेना। अगर आपको मिठास कम लगे तो आप इसमें चीनी डाल देना और या फिर सीताफल का फ्लेवर आपको कम लगे तो आप इसमें थोड़ा सा सीताफल का पल्प और डाल सकते हैं। बहुत ही परफेक्ट होता है, इसमें बिल्कुल भी कोई और चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। तो बस इस तरह से इसमें मिक्स करने के बाद इसको हम फिर से फ्रिज में रखेंगे और आगे देखेंगे कि अभी हमें इसके लिए और क्या करना है। तब मैंने यहाँ पर लिया है ये थ्री फोर्थ कप दूध, जिसको कि मैंने हल्का सा गर्म करके लिया है और ये बस गुनगुना सा गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए। और इसमें हम क्या करेंगे कि ये दो चम्मच चीनी डाल देंगे और अच्छे से इसको इस दूध में घोल लेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो चीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं और इसको इसमें मिला सकते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे ये आधा कप सूजी। अगर आप चाहें तो यहाँ पर सूजी को एक बारी मिक्सी में पीस कर भी ले सकते हैं। मैंने इसी तरह से इसमें डाल दिया है और इसको अब हम अच्छे से इस दूध में मिक्स करेंगे। क्योंकि दूध हमने हल्का सा गुनगुना लिया है तो जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाएगी। और यहाँ पर हम इसमें अब डालेंगे बाइंडिंग के लिए आटा या फिर मैदा। मेरी मानो तो आप आटा ही यहाँ पर इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। और फिर ये दो टेबल स्पून दही इसमें डालेंगे। तो इनको हम अच्छे से मिला लेंगे और अभी one and half table spoon इसमें हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे। अगर आप यहाँ पर बटर डालना चाहें या घी डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा खुशबू वाला तेल आप यहाँ पर नहीं डालना। तो बस इसको भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे और आप देखो ये बैटर हमारा इस तरह से बन गया है। अभी बस इसको हम ढक्कन लगा करके पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे।
अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसको 15 मिनट के लिए रख सकते हैं और बस अभी आप देखो ये हमारा बैटर अच्छे से बन गया है। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है, मुझे ऊपर से कोई इसमें दूध या पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी बस इसमें हम ये हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे और बिल्कुल चुटकी भर जितना ये बेकिंग सोडा मैंने लिया है ये डाल दिया है और अच्छे से इनको हम बैटर में इस तरह से एकदम हल्के हाथों से मिला लेंगे। और बस ये देखो आप, बातों ही बातों में हमारा ये सूजी का बैटर बन करके बिल्कुल अच्छे से तैयार है। अभी इसको हम कैसे क्या बनाने वाले हैं चलिए वो देख लेते हैं। तो अब हम एक नॉनस्टिक तवा गरम करेंगे एकदम स्लो आंच पर और बिल्कुल थोड़ा सा तेल हमें इस तरह से पूरे तवे पर ब्रश कर लेना है। फिर ये जो हमारा बैटर है इससे हम छोटे-छोटे से इसके Coin pancake बनाकर तैयार कर लेंगे। एकदम ज़्यादा बैटर नहीं डालना है, वैसे आपकी मर्जी है, अगर आप बड़े साइज़ में बनाना चाहें तो बना सकते हैं। मैं यहाँ पर कॉइन साइज़ में इसको बना रही हूँ। तो बस थोड़ी-थोड़ी दूरी पर एक-एक चम्मच करके बैटर डालते जाएंगे। ज़्यादा इसको शेप देने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा इसको हम फैला देंगे और ये अपने आप ही अपनी शेप ले लेगा। और हमें इसको बस इसी तरह से पूरे तवे पर पैनकेक बनाने के बाद इसी तरह से पकने देना है, बिल्कुल भी कुछ नहीं करना है। और जब ये आपको दिखे इस तरह से कि ये पक गए हैं, फिर हम इनके ऊपर थोड़ा सा और तेल इस तरह से छिटक देंगे और अभी बस इनको हम पलट देंगे इस तरह से। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा कलर आ चुका है इन पर। तो बस दूसरी साइड भी हमें ऐसा ही थोड़ा-थोड़ा कलर चाहिए। तो ये देखिए आप, फटाफट से 3-4 मिनट में ही ये अच्छे से पक जाते हैं। दोनों ही तरफ इनके अच्छा सा कलर आ गया है। तो बस ये हम सूजी के जो Coin pancake हैं इनको निकाल लेंगे तवे पर से और सारे अब जो हमारे बैटर के पैनकेक है वो फटाफट से बना लेंगे। ढेर सारे इससे पैनकेक बन जाते हैं और काफ़ी सॉफ्ट से बनते हैं, हल्की हल्की सी मिठास होती है इसमें। अगर आप चाहें तो अपने बच्चों को ऐसे भी इनको बना करके दे सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अभी ये मैंने बस बनाकर ही लिए हैं तो ये हल्के से गर्म हैं, जिनके ऊपर अब ये हम जो ठंडा ठंडा सीताफल का ये रबड़ी वाला मिक्सचर हमने बनाया है ये डाल दिया है। बस जो पैनकेक है ये जब गर्म ही रहे उसी टाइम हमें ये इस पर दूध डाल देना है, जिससे कि ये इस सीताफल के फ्लेवर को, इसके टेस्ट को अच्छे से अब्जॉर्ब करेंगे और एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। तो बस सारा दूध इस तरह से इनके ऊपर डालकर हमें बस 15 से 20 मिनट के लिए इनको रखना है और फिर इनको ठंडा ठंडा खाना है। तो आपने बहुत तरह के मीठे खाए होंगे, लेकिन एक बार ये सीताफल नाम का जो फ्रूट होता है इसका मीठा बनाकर खा लीजिए, आप काजू बादाम जैसे सारे ड्राई फ्रूट भूल जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा Tasty बनता है ये। आप देखो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है ये। मैं तो बस आपसे इतना ही कहूँगी कि अगर आप ये अभी बनाकर नहीं खाएंगे तो फिर पूरे साल भर बहुत पछताएंगे। तो जल्दी से आप इसको बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए, सबको ये बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और फिर उसके बाद अगर आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर से आप इसे लाइक करें, सभी के साथ शेयर करें और हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें, और ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी रेसिपीज़ देखने को मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty sitafal ka meetha and thanks for watching Eat Yammiecious.